नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों, यूपी ट्रिपल एस सी जो lekhpal bharti का आज कोर्ट केस लगा हुआ था कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ था। आ, तो देखो मेन जो कोर्ट केस जो मेंशन था उसमें वो सेवेंटी नाइन जो क्वेश्चन था आ, जो उजला वाला ही था, उसके अकॉर्डिंग ही था सारा कुछ, इधर इर्द गिर्द घूम रहा था इसके। तो इसी के मैटर में आज सुनवाई थी, तो सुनवाई मतलब आज हो गई होपफुली। और सेवेंटी सिक्स नंबर पे केस था और तीन बज के तेईस मिनट पे सुनवाई हुई, चार मिनट के समथिंग में तीन सत्ताईस तक सुनवाई चली, चार पाँच मिनट या आठ छः सात मिनट मान सकते हो आप, थोड़ा सा उसमें अपनी प्रोसीडिंग वगैरह में टाइम लगता है उसमें। तो इस प्रकार से सुनवाई हुई और मैंने कहा था कि इस सुनवाई में कुछ नहीं होगा। और क्या अब जो अब ये सुनवाई हो गई, इसमें क्या अब जो नियुक्ति पत्र बंटने वाले हैं तेईस तारीख को, इसमें कोई अड़चन है? इसमें कोई भी अड़चन नहीं रही। अब आपका जो सुनवाई है वो हो चुकी है और इसमें जो आपके लिए पॉजिटिव है, मतलब जो जिनकी नियुक्ति होने वाली है उनके लिए पॉजिटिव न्यूज़ है, इसमें कुछ नहीं हुआ, ठीक है। और जो क्वेश्चनों की बात कर रहे थे कि मतलब और कौन से कोर्ट केस मतलब पेंडिंग है आपके पास में, तो उसके बारे में भी बात कही कि और भी और कोर्ट केस पेंडिंग है इसमें। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो जज थे उन्होंने कहा कि अब रिजल्ट आ चुका है, सब कुछ हो चुका है, तो अब इसमें कोई फर्दर इसमें कोई प्रोसीडिंग नहीं हो सकती, ठीक है साथियों। तो अब इसमें कोई जो कोर्ट केस था आपका वो लगभग ये मान लो कि डिसमिस हो जाएगा। अब देखते हैं इसका ऑर्डर आएगा तब मैं और ज़्यादा डिटेल में समझा पाऊँगा इसको। जो सुनवाई के अकॉर्डिंग है वो इतना ही है कि आपको जितनी भी चीज़ थी वो आपके लिए फेवर में है और आपको तेईस तारीख को आपको नियुक्ति पत्र मिल रहे हैं, इसमें कोई भी दिक्कत शक शुबा नहीं रही, ठीक है साथियों। आज का कोर्ट केस इतना ही था, ज़्यादा उसमें थी नहीं कुछ बात कहने और करने को। आ, बस उन्होंने किस प्रकार बिहाफ पे चैलेंज किया था वो तो वही जानते होंगे। बस इतना था कि इसको मतलब उन्होंने ये कहा कि इकतीस तारीख से पहले, तीस तारीख को जब रिजल्ट आया था उससे पहले हमारा जो कोर्ट ऑर्डर आने से पहले ये रिजल्ट जारी कर दिया आयोग ने, तो उसके बारे में भी चर्चा चली। तो अब कोर्ट ने स्पष्ट बना कर दिया कि कुछ नहीं होगा इसमें। और कोई क्वेश्चनों के बारे में पूछते रहे थे वकील अपोजिट वाले कि अब और जो याचिका लग रही हैं, तो उन्होंने कहा कि रिजल्ट आ चुका है तो अब इसमें कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है साथियों। तो अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, अब आपका सारा चीज़ें समाप्त हो चुकी हैं। तेईस तारीख को आपको नियुक्ति पत्र मिलेंगे और कोर्ट केस की सुनवाई अगर ऑर्डर आएगा तो अब बताएंगे क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन फर्दर इसमें मुझे लग रहा है कि इसमें कुछ भी सुनवाई नहीं होने वाली है, ठीक है। तो ये रहा कोर्ट के कोर्ट के केस का सार जो मैंने बता दिया, थोड़ा सा ब्रीफ किया है और सुनवाई आप होपफुली आज की हो गई तो सारी टेंशन आपकी ख़त्म हो जानी चाहिए। तो यही थी इसकी सुनवाई का सार, तो हो गया है सब कुछ, ठीक है साथियों। और वीडियो अच्छी लगती है तो साथियों लाइक शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर दबा देना, इससे मेरे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, ठीक है साथियों। धन्यवाद।